हेलो फ्रेंड्स, मैं कल्पना आप सभी का स्वागत करती हूँ sanya gardening चैनल में। आज हम बात करेंगे कि अगर हमारे तुलसी के प्लांट पर किसी भी तरह के इंसेक्ट्स का कोई भी अटैक हो, या तो उसमें ब्लैक ब्लैक कलर के जो उसकी लीव्स को खाने वाले इंसेक्ट्स होते हैं, या उसकी सॉइल में किसी भी प्रकार का कोई फंगस लग गया हो, या हमारा जो प्लांट है वो सूखने लगा हो, या फिर उसमें ब्लैक ब्लैक कलर के इंसेक्ट्स होते हैं, प्लांट्स के सभी तनों पे लगे रहते हैं और वो धीरे धीरे हमारे प्लांट्स के एनर्जी को लेते रहते हैं, तो उन्हें हम किस तरह से रिमूव करेंगे। मैं आज आपको एक बहुत ही अच्छा पेस्टिसाइड बताने वाली हूँ। ये एक तो घर में आपको ईजिली अवेलेबल हो जाएगा और इसका इफ़ेक्ट आपको बहुत ही जल्दी देखने को मिल जाएगा। तो तुलसी के प्लांट से किसी भी तरह के कीड़े को भगाना हो या फिर किसी भी फंगस या तुलसी अगर आपकी सूख रही है, किसी भी प्रकार की कोई भी प्रॉब्लम हो, तो आप बस इन दो चीज़ों का यूज़ करेंगे अपने तुलसी के प्लांट पे, तो आपका तुलसी का जो प्लांट है वो फिर से हेल्दी हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि कौन सी वो दो चीज़ें हैं जिनका यूज़ आपको करना है। तो ये है वो दो चीज़ें, ये है हल्दी पाउडर और ये है दालचीनी पाउडर। दोनों को मैंने एक एक चम्मच ले लिया है। आप चाहें तो इसमें से अगर कोई एक भी चीज़ हो आपके पास तो यो वो भी यूज़ कर सकते हैं। अगर दोनों मिक्स करके यूज़ करेंगे तो थोड़ा जल्दी इफेक्ट होगा। तो मैं दोनों को ही यूज़ करके दिखाती हूँ कि किस तरह से आपको यूज़ करना है अपने तुलसी के प्लांट पे। तो सबसे पहले दोनों को एक एक चम्मच मैंने ले लिया है और दोनों को मैंने मिक्स कर लिया। मिक्स करने के बाद अब हम क्या करेंगे, तुलसी के प्लांट की जो सॉइल है उसकी थोड़ी थोड़ी गुड़ाई कर देंगे। बहुत ज़्यादा गुड़ाई नहीं करनी है, एक इंच आप अपने प्लांट की अच्छे से गुड़ाई कर दीजिए। गुड़ाई करने के बाद अब हम क्या करेंगे, जो हल्दी पाउडर है और जो दालचीनी पाउडर है उसको हम अपने तुलसी के प्लांट पर अप्लाई करेंगे। तो चलिए देखते हैं इसे किस तरह से अप्लाई करना है। तो इन दोनों चीज़ों को हम लेकर और बस क्या करना है, इस तरह से लेना है और लेने के बाद हमें अपने प्लांट की सॉइल में बहुत ही अच्छे तरीके से इस तरह से डाल देना है। तो चलिए जितना भी हमने पाउडर बनाया है बस एक एक चम्मच ही लेना है, ज़्यादा नहीं लेना है। अगर थोड़ी बहुत मात्रा कम ज़्यादा हो जाती है तो उससे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। तो सभी को हम क्या करेंगे, उसी प्लांट की जो सॉइल है उसमें अच्छे तरीके से डाल देंगे। डालने के बाद अब हम क्या करेंगे, अपने पॉट को पानी दे देंगे बहुत ही अच्छे तरीके से, पूरा भर के पॉट पानी देंगे कि हमारे प्लांट की सॉइल में ये बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो पूरा पॉट भर के पानी दे दिया और पानी देने के बाद आप तुलसी के प्लांट को शेडी एरिया में ही रखिए, क्योंकि अब ठंड का सीजन स्टार्ट हो गया है और तुलसी के प्लांट पर इंसेक्ट्स का अटैक या फंगस का अटैक बहुत ही ज़्यादा होने के चांसेस रहते हैं, क्योंकि प्लांट्स को थोड़ा सा नमी मिलती है या फिर फुल सनलाइट नहीं मिलती है तभी हमारे प्लांट्स पर फंगस या इंसेक्ट्स लगने का पूरा पूरा खतरा रहता है। तो इस टाइम जैसे कि अब ठंड स्टार्ट हो गई है तो धूप हमारे प्लांट को इतनी ज़्यादा नहीं मिलेगी, नमी बनी रहेगी, इसलिए इस पर इंसेक्ट का अटैक होता है। तो अब हमें अपने प्लांट्स पर ये चीज़ अप्लाई करना पड़ेगा। तो हर पंद्रह दिन के बाद अगर आप इन सब चीज़ों को अप्लाई करेंगे तो आपका जो तुलसी का प्लांट है वो हेल्दी रहेगा और उस पर किसी भी तरह का कोई भी इंसेक्ट का इफेक्ट नहीं होगा। तो मेरा आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। Thank you.